तो आज का ये जो Match है ये रहने वाला है Lucknow वर्सेस Chennai का। प्ले यहाँ पर करते हैं, Lucknow की टीम चूज करके खेलेंगे हम इस Match को और दोनों टीमों का स्क्वाड ये है। तो शुरुआत करते हैं अब इस Match की। मुंबई के स्टेडियम में होने वाला है ये Lucknow वर्सेस Chennai का Match और अब यहाँ पर हर बार की तरह हेड्स चूज़ करके आगे बढ़ते हैं और चाहेंगे कि टॉस जीतें। और हाँ, जो लोग पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं या इस सीरीज़ में ये पहली वीडियो देख रहे हैं, उनको हम बता दें कि WCC3 के Hot Events के मैचेस हम खेल रहे हैं। उसमें जो इंडियन T20 tournament 2022 की सीरीज़ पूरी चल रही है, उसी सीरीज़ की ये एक वीडियो है। और अगर आपने वो सीरीज़ अभी तक के नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर आपको कुछ 6 या 7 वीडियोस मिल जाएंगी। तो खैर फ़िलहाल यहाँ पर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, तो बिल्कुल उसको चेकआउट करिएगा। पर फ़िलहाल इस Match पर थोड़ा सा ध्यान देते हैं। टॉस हम जीत चुके हैं, बॉलिंग का फैसला हमने कर लिया और हमारी ओपोनेंट टीम Chennai की टीम की तरफ से 2 ओपनर्स आ चुके हैं। और जैसा कि हम करते हैं हॉट इवेंट्स के मैचेस में कि ओपोनेंट टीम की बैटिंग इनिंग्स ऑटो प्ले करते हैं और वो हमने ऑटो प्ले कर दिया है। Chennai की टीम ने एक अच्छा खासा स्कोर बनाया है, 191 रन्स बनाए हैं Chennai की टीम ने 5 विकेट के नुकसान पर। और अगर हमारी टीम की हम बात करें तो सिर्फ एक ही बॉलर हैं जिन्होंने 4 ओवर का अपना स्पेल डाला और अच्छी बॉलिंग की। बाकी तो सबने 4 ओवर का स्पेल डाला है पर बॉलिंग बहुत ही ख़राब हुई है, पर उन्होंने 2 विकेट लिए हैं, रन मात्र 18 ही दिए हैं, तो काफ़ी ज़्यादा ये एक अच्छी चीज़ है। अगर ओपनिंग की बात करें तो हमारी टीम की तरफ से ओपनिंग की शुरुआत करने या एज एन ओपनर एक लेफ़्ट हैंड बैट्समैन को हमने स्ट्राइकर एंड पर रखा है और नॉन स्ट्राइकर एंड पर हमने जिनको रखा है वो है एक राइट हैंड बैट्समैन। और ये जो लेफ़्ट हैंड राइट हैंड वाला कॉम्बिनेशन आप देख रहे हैं ये ज़्यादातर के हम रखते हैं, मतलब जब भी हम 2 ओपनर्स को लेकर के आते हैं तो कोशिश करते हैं कि लेफ़्ट हैंड राइट हैंड वाला कॉम्बिनेशन रखें। यहाँ पर पहली बॉल फुल लेंथ की ये बॉल थी और कमाल का ये शॉट है, टाइमिंग बहुत ज़्यादा परफेक्ट थी। वो जो गैप था ना वो काफ़ी पतला सा था, तो हमने कोशिश की थी कि वहाँ पर अगर टाइमिंग अच्छी रहे तो चौका मिल सकता है और प्लेसमेंट भी अच्छी रहनी चाहिए। यहाँ पर भी टाइमिंग अच्छी है, प्लेसमेंट भी अच्छी है और एक और चौका है।
लगातार 2 चौके हमने लगा दिए। क्या एक और चौका लगाकर हम चौकों की हैट्रिक पूरी कर पाएंगे? यहाँ पर देखना होगा। एडवांस ये शॉट है, टाइमिंग यहाँ भी परफेक्ट है और प्लेसमेंट भी ठीक ठाक थी। बहुत ज़्यादा अच्छी प्लेसमेंट, हाँ ये हम नहीं कह सकते, पर प्लेसमेंट अच्छी थी। और यहाँ पर लगातार 3 चौके हमने लगा दिए हैं। दर्शक जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा खुश हैं। आगे आने वाले 3 बैट्समैन जो हैं वो आपने देख लिए। नंबर 4 पर जो आएंगे वो कैप्टन है हमारी Lucknow की टीम के। यहाँ पर अच्छा शॉट है, पीछे की तरफ ये शॉट है। और अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक के देख ली है, लगातार 3 चौके आपने देख लिए और मज़ा आया आपको, तो बिल्कुल इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। और चैनल को अगर आपने नहीं सब्सक्राइब किया है तो वो तो बिल्कुल करना बनता है, क्योंकि ये जो वीडियो है, ये जो सीरीज़ चल रही है इंडियन T20 tournament की, ये जो WCC3 के Hot Events के मैचेस में ये जो इंडियन T20 tournament 2022 की सीरीज़ चल रही है, ये पूरी सीरीज़ देखने के लिए तो सब्सक्राइब करना बनता है। और यहाँ पर एक कमाल का चौका है और बहुत ही फाइन ये शॉट हमने खेला। और इतना फाइन अगर शॉट रहेगा, टाइमिंग अच्छी रहेगी, प्लेसमेंट अच्छा रहेगा, तो चौका तो बिल्कुल मिलेगा ही। और पहले ओवर की समाप्ति हो चुकी है, 20 रन आए हैं इस पहले ओवर में, विकेट कोई भी हमने खोया नहीं, तो ये काफ़ी ज़्यादा एक अच्छी चीज़ रही। अभी ये जो आ रहे हैं ये Chennai की टीम के कैप्टन है, जो बॉलिंग करने आ रहे हैं वो Chennai के टीम के कैप्टन है और स्पिनर हैं ये। और वैसे तो पहले ओवर की समाप्ति हो चुकी है, हर बार की तरह हम 5 ओवर्स का ऑटो प्ले करते हैं, आज भी हम 5 ओवर्स का ऑटो प्ले करेंगे, पर आज जो है हमें 5 ओवर्स के ऑटो प्ले का ज़्यादा ही इंतज़ार है, क्योंकि कारण ये है, फिलहाल यहाँ पर ऑटो प्ले कर देते हैं फिर बात करते हैं। तो पहले ओवर में कोई विकेट नहीं गया था, पर यहाँ पर पिछले 2 ओवरों में 5th और 6th over में 2 एक-एक विकेट गए हैं, 2 विकेट अभी तक के टोटल जा चुके हैं। और हाँ, हमने ये कहा था कि 5 ओवर्स के ऑटो प्ले के बाद क्या कुछ स्कोर रहता है, हम बिल्कुल देखना चाहेंगे। और उसका कारण ये था कि ये जो टारगेट है ना, ये 192 रन्स का टारगेट है, ये चेज़ करना इतना आसान नहीं होने वाला। और सामने वो टीम है, Chennai की टीम है, जो कि काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर फ़िलहाल नो बॉल है और फ्री हिट मिली है हमें, तो अब फ्री हिट को खेलने के लिए हमारे कैप्टन मौजूद हैं और हेलीकॉप्टर खेलने की कोशिश करेंगे सामने की तरफ। और हेलीकॉप्टर वैसे उतना ज़्यादा लगा नहीं, पर कोई बात नहीं, बॉल तो बिल्कुल लैंड हुई बाउंड्री के बाहर और छक्का नहीं पर वन बाउंस ये चौका मिला। और अब यहाँ पर पहली बॉल नो बॉल थी और एक चौका मिल चुका है, तो इन सब चीज़ों की वजह से 6 रन आ चुके हैं इस ओवर में अभी तक के। और यहाँ पर ये कमाल का चौका है और इस चौके के साथ 10 रन का ये ओवर हो चुका है। 4 बॉल अभी भी बची हुई हैं तो हम कोशिश पूरी करेंगे कि बची हुई 4 बॉल में थोड़े और कुछ ऐसे ही शॉट्स लगाए जाएं, कुछ और ऐसे ही बाउंड्रीज लगाई जाएं। और लगाया है हमने एक और चौका, और हाँ लगातार 3 चौके तो हमने यहाँ भी लगा दिए। और पहले ओवर की हम बात करें तो पहले ओवर में भी हमने 3 चौके लगाए थे, उसके बाद 5 ओवर्स का ऑटो प्ले, यहाँ भी हमने लगातार 3 चौके लगाए। पर यहाँ पर थोड़ा सा फुल स्टॉप हुआ है, एक डॉट बॉल हुई है। और ये जो कैप्टन है Chennai की टीम के, 1.4 ओवर्स का स्पेल ये अभी तक के डाल चुके हैं, 25 रन इन्होंने दिए हैं। यहाँ पर एक डबल होना चाहिए और बिल्कुल ये डबल हुआ है। ट्रिपल की कोशिश है, पहुंच नहीं पाएंगे और जी हाँ नहीं पहुंच पाए हैं। नो बॉल है ये और फ्री हिट मिली है हमें। कैप्टन हमारे आउट नहीं हुए, पर कैप्टन आउट हो या कोई भी प्लेयर आउट हो, वो आउट तो हुआ है। और यहाँ पर 8 बॉल में 17 रन, काफ़ी अच्छा खेल रहे थे ये, पर अब उनका विकेट जा चुका है। अब विकेट कीपर को लेकर के ही आते हैं, क्योंकि वो जो है, जो भी मतलब डिस्प्ले पर जिनका की नाम था, जो राइट हैंड बैट्समैन थे, शायद वो राइट हैंड बैट्समैन ही थे। हमने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया क्योंकि हमारा ध्यान इसी चीज़ पर था कि इस विकेट कीपर बैट्समैन को ऊपर लेकर के आ जाए। यहाँ पर लॉफ्टेड ये शॉट और ओ हो हो, ये तो अच्छा हुआ कि ये फ्री हिट है, कैच आउट हुआ पर कोई विकेट का चांस नहीं। और हम कोशिश की हमने कि यहाँ पर फ्री हिट का फ़ायदा उठाया जाए, पर वो उठा नहीं पाए। यहाँ पर गैप में शॉट है, एक चौका मिलेगा और बिल्कुल चौका मिला है। और इस एक चौके के साथ जो 100 रन का आंकड़ा है वो हमारी टीम ने पार कर लिया। अच्छा अभी नहीं पार हुआ है, 97 रन, एक और चौका लगेगा तो पार होगा। पर जैसा कि हम करते हैं कि एक ओवर खेलने के बाद 5 ओवर्स का ऑटो प्ले करते हैं, तो यहाँ पर अब हम करेंगे एक और 5 ओवर्स का ऑटो प्ले। और अभी जो आए हैं बॉलिंग करने के लिए, ये जो फास्ट बॉलर है, ये एक ओवर डाल चुके हैं और 9 रन गए थे उनके उस ओवर में। यहाँ पर फ़िलहाल 5 ओवर्स का ऑटो प्ले हमने कर दिया और ये काफ़ी ज़्यादा एक अच्छी चीज़ है कि विकेट अभी तक के कोई भी गया नहीं है। पर हाँ, एक चीज़ है जिसके बारे में बात करना ज़रूरी है, और आज तक के तो हमें नहीं लगता कि कभी भी ऐसा हुआ होगा कि हमारे Match में, मतलब Hot Events के मैचेस में हमारी टीम के 3 विकेट गिर गए हों और वो तीनों ही विकेट रन आउट के चलते। वहाँ पर हमने जो देखा, और शायद वो यही था कि 3 विकेट गए हैं और तीनों ही रन आउट के चलते। यहाँ पर सर्कल के अंदर के फील्डर्स को पार किया और बिल्कुल ये चौका लगाया। ये जो चौका है ना, ये बहुत ही ज़्यादा रिस्की रहता है, पर बावजूद इसके ये हमारा जो है मतलब one of the favourite वन ऑफ the favourite है और ये हमारा वन ऑफ the best भी है, क्योंकि ये जब कई बार होता है जब हम लगाते हैं तो ज़्यादातर के तो यही होता है कि छक्का लग जाता है, कभी कभी ये होता है कि चौका लग जाता है, जैसे कि यहाँ पर चौका लगा, पर ठीक है जो भी सारी चीज़ें रहीं यहाँ पर हमने एक चौका बटोरा। और हाँ, 23 बॉल्स 47 रन्स, क्या इस बॉल पर चौका लगेगा? यहाँ पर सामने की तरफ ये शॉट है और छक्के के साथ अर्धशतक पूरा हो चुका है। और अब हमें जीत के लिए 38 रन्स चाहिए। ये हमारे जो कैप्टन रहे हैं, जो Lucknow की टीम के कैप्टन रहे हैं, ये क्या कमाल का खेले हैं आज के इस Match में। 53 रन्स 24 बॉल में। यहाँ पर एक लॉफ्टेड शॉट खेलने की कोशिश करेंगे फिर से सामने की तरफ, टाइमिंग बहुत ज़्यादा अर्ली हो गई और विकेट जा चुका है हमारे कैप्टन का। बहुत ही अच्छा वो खेल रहे थे और बहुत ही अच्छा वो खेल करके गए हैं, क्योंकि 25 बॉल में 53 रन्स 212 के स्ट्राइक रेट के साथ, 5 चौके 3 छक्के, ये सारी चीज़ें कमाल की हैं। और अभी ये एक राइट हैंड बैटर वैसे लिखा है, पर वैसे हाँ ये सिर्फ बैट्समैन नहीं है, ये एक ऑलराउंडर है और हम बिल्कुल चाहेंगे कि ये ऑलराउंडर अच्छा खेलें, तेज़ खेलें। यहाँ पर लॉफ्टेड शॉट और बिल्कुल ये छक्का, हाँ बिल्कुल ये छक्का है। एक मिनट के लिए तो हम रुक गए थे क्योंकि हमें लगा कि हो सकता है वहाँ पर कैच हो जाए, क्योंकि वहाँ पर एक फील्डर मौजूद था। खैर नहीं हुआ, वो काफ़ी ज़्यादा एक अच्छी बात है। और 18 बॉल में 26 रन बना दिए हैं उस विकेट कीपर बैट्समैन ने। अब यहाँ पर ये जो आ रहे हैं बॉलिंग करने के लिए, ये काफ़ी अच्छे बॉलर हैं, काफ़ी अच्छा स्विंग करते हैं ये। पर हाँ अब समय हो चुका है कि यहाँ पर एक स्ट्रेटजिक टाइम आउट को स्किप किया जाए और बिल्कुल स्किप कर दिया हमने स्ट्रेटजिक टाइम आउट को। और अब एक और 5 ओवर्स का ऑटो प्ले करेंगे और 163 नहीं 160 रन्स बना दिए हमारी टीम ने। 32 रन्स यहाँ से जीत के लिए चाहिए, तो हमें पूरी उम्मीद है कि 5 ओवर्स के ऑटो प्ले में Match ख़त्म हो जाएगा। और बिल्कुल ये देख चुके हैं आपकी ख़त्म हो चुका है, 6 विकेट के साथ जीती है हमारी टीम। और आज के Match में मैन ऑफ the match वाला जो प्रदर्शन था वो आया है कैप्टन की तरफ से। कमाल की इनिंग्स खेली उन्होंने और कमाल का उनका वो अर्धशतक रहा।